कक्षा-11 आरोह भाग-1 काव्यखंड। आज का पाठ मीराबाई। तो सबसे पहले मीराबाई के जीवन के विषय में हम पढ़ेंगे। कृष्ण भक्ति कवियों में सूरदास के पश्चात मीराबाई को उच्च स्थान प्राप्त है। मीरा के जन्म तथा मृत्यु के संबंध में बहुत कुछ जानकारी नहीं है, बहुत मतभेद भी हैं, किंतु अनुमानतः उनका जन्म चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में और मृत्यु पंद्रह सौ सैंतालीस ईस्वी में बताई जाती है। मीरा राठौर रत्न सिंह की इकलौती पुत्री थी। बाल्यकाल से ही इसका ध्यान कृष्ण भक्ति की ओर लग गया था। इनका विवाह महाराणा सांगा के कुंवर भोजराज से हुआ था, पर दुर्भाग्यवश कुछ समय के उपरांत ही उनकी मृत्यु हो गई। विधवा मीरा का मन राजघरानों की चहल पहल में न रम सका। वे साधु संतों की संगति में रहने लगीं। मीरा ने कृष्ण को अपना पति माना और उन्हीं के विरह में अपने पद गाने लगी। नरसी जी का मायरा, राग गोविंद तथा राग सोरठा ये मीरा की प्रसिद्ध रचनाएँ हैं। मीरा जी की भाषा ब्रज राजस्थानी मिश्रित लोक भाषा थी, जो लोकप्रिय होते होते साहित्यिक भाषा बन गई। तो बच्चों, इनका जो पहला पद है आपके पाठ्यक्रम में, उसको वाचन करते हैं और उसका वाचन करने के बाद उसका आपको अर्थ भी बताया जाएगा। मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो न कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। छाणी दई कुल की कानी कहा करी है कोई, संतन ढिग बैठी बैठी लोक लाज खोई। आंसुअन जल सींची सींची प्रेम बेली बोई, अब तो बेली फैली गई आनंद फल होई। दूध की मथनिया बड़े प्रेम से बिलोई, दधिमती घृत काढ़ी लियो डारी दही छोई। भगत देखी राजी हुई जगत देखी रोई, दासी मीरा लाल गिरधर तारो अब मोही। इसमें जो कठिन शब्द हैं उनको देख लीजिए।
पति शब्द का अर्थ सभी को पता है, स्वामी होता है। सोई शब्द का अर्थ है वही, कानी का मतलब लाज, मर्यादा। ढिग का अर्थ होता है निकट, असुवन जल शब्द का अर्थ है आंसुओं का जल अर्थात आँसू, प्रेम बेली, प्रेम की बेली, बिलोई अर्थात मथी, जैसे दही को हम मथते हैं, दधि, दही, घृत, घी, काढ़ी शब्द का अर्थ है निकालना, डारी दही छोड़ दी है, छोई का अर्थ होता है मट्ठा, छाछ जो सारहीन अंश है, और राज़ी शब्द का अर्थ है प्रसन्न। अब देखिए ये जो पद है वो भक्तिकालीन कवयित्री मीराबाई द्वारा रचित है। इसमें कवयित्री ने भगवान कृष्ण को पति रूप में मानकर उनके प्रति अपनी अनन्य भक्ति भावना का परिचय दिया है। पद का अर्थ देखिए, मीरा जी कहती हैं, मेरे तो गिरधर गोपाल, अर्थात मेरे तो सर्वस्व श्री कृष्ण हैं, उनके सिवा मेरा किसी से कोई संबंध नहीं है। लिखा है ना कि दूसरों न कोई, मोर मुकुट धारण करने वाले श्री कृष्ण ही मेरे पति हैं। जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई, तो जिन्होंने सिर पे मुकुट धारण कर रखा है मोर का, वही मेरे पति हैं। मैंने कुल की मर्यादा को छोड़कर उन्हें अपना लिया है। छाणी दई कुल की कानी, कुल की जो कानी है, कुल की जो मर्यादा है, वो सब छोड़ दी, सांसारिक मर्यादाओं को छोड़ दी, मैंने कृष्ण को अब अपना लिया है और मेरा कोई क्या बिगाड़ सकता है। कुल की मर्यादा छोड़कर उन्हें अपना लिया, इसलिए मेरा अब कोई क्या कर सकता है, अर्थात मुझे अब किसी की परवाह नहीं है। मैं लोकलाज की चिंता छोड़कर संतों के पास बैठती हूँ। संतन ढिग बैठी बैठी लोकलाज खोई। मैंने आंसुओं के जल से सींच सींच कर प्रेम बेल को बोया है। असवन जल सींची सींची प्रेम बेली बोई। अभिप्राय यह है कि श्री कृष्ण के प्रति मीरा की प्रेम बेल का विकास हो चुका है, वो बहुत विकसित हो चुकी है, फैल गई है। अब उसे किसी भी प्रकार से नष्ट नहीं किया जा सकता। अब मीरा की कृष्ण प्रेम रूपी बेल पूरी तरह फैली हुई है और उसमें आनंद रूपी फल लगते हैं। जब कृष्ण की बेल मन में, भक्ति की बेल मन में फैल जाती है तो उसमें बड़े आनंद के फल लगते हैं। मानव आनंद के में डूब जाता है, आनंद फल का स्वाद लेने लगता है। मीरा को कृष्ण भक्ति में आनंद की प्राप्ति होने लगी है अब, जब वो आनंद बेल उसमें फैली। मीरा का कहना है कि उसने कृष्ण की प्रीति रूपी दूध को भक्ति की मथनी से बड़े प्रेम से बिलोया है।
दूध की मथनिया बड़े प्रेम से बिलोई, कहा है ना? और दधि मधि घृत काढ़ी लियो, डारी दही छो, छोई। उसमें से दही, मक्खन, घी को निकाल लिया, परंतु छाछ को छोड़ दिया, जो उसमें सारहीन तत्व था उसको मैंने छोड़ दिया। अर्थात मीरा ने सार युक्त तत्वों को ग्रहण करके सारहीन अंश को छोड़ दिया है। उन्होंने श्री कृष्ण के प्रेम और भक्ति को अपने पास रखकर बाकी सब कुछ त्याग दिया। मीरा जी कहती हैं कि वे प्रभु भक्त को देखकर तो प्रसन्नता, प्रसन्न होती हैं, परंतु जगत को देख करके बहुत दुखी हो जाती हैं। भगत देख राजी हुई, जगत देखी रोई। मीरा कहती है कि श्री कृष्ण जो गोवर्धन पर्वत को धारण करने वाले हैं, वे उनके स्वामी हैं और मीरा तो उनकी दासी है। मीरा कृष्ण से अपने उद्धार की प्रार्थना करती है। भगत देखी राजी हुई, जगत देखी रोई, दासी मीरा लाल गिरधर, तारो अब मोहि, हे प्रभु मुझे इस संसार सागर से अब मुझे दूर कर दीजिए। तो इसमें कुछ प्रश्न है, जैसे कवयित्री तथा कविता का नाम क्या है, कवित्री मीराबाई हैं, कविता पद है, कवित्री अपना सर्वस्व किसे मानती है, कवयित्री श्री कृष्ण को अपना सर्वस्व मानती है। मीराबाई श्री कृष्ण को किस रूप में स्वीकार करती हैं तथा क्यों मीराबाई कृष्ण को पति रूप में स्वीकार करती हैं? क्योंकि श्री कृष्ण के प्रति मीरा की प्रेम बेल का विकास हो चुका है और उसमें आनंद रूपी फल लगे हुए हैं। इसी तरह से आपने बहुत सारे प्रश्न को का निर्माण इसके आधार।